हेलो गाइस, वेलकम है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल Exam Boss पे। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यूपी बोर्ड वार्षिक परीक्षा 2023 का कक्षा 9 का सामाजिक विज्ञान का पेपर। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये पेपर है आपका यूपी बोर्ड कक्षा 9 का पेपर है, वार्षिक परीक्षा 2023 का सामाजिक विज्ञान Social Science का। पेपर का टाइम है 3 घंटा, पेपर का पूर्णांक है 70 नंबर, ठीक है। और यहाँ से आपका पेपर स्टार्ट है, ठीक है। <clears throat> खंड के बहुविकल्पीय प्रश्न, ये जो पेपर है आपका यूपी के मुरादाबाद ज़िले का पेपर है ये, ठीक है। उसके बाद आपका पहला क्वेश्चन ये रहा, क्रांति के समय फ्रांस का राजा कौन था? तो क्रांति के समय फ्रांस का राजा था लुई सोलहवां, ठीक है। ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। 1789 ईस्वी में फ्रांस में क्रांति हुई थी और उस टाइम पे फ्रांस में बूर्बो वंश के राजा लुई सोलहवां का राज था, ठीक है। क्रांति के समय फ्रांस का राजा था। फ्रांस की क्रांति 1789 ईस्वी में हुई थी, 1789 में, और उस समय बूर्बो वंश के राजा लुई सोलहवां का राज था वहाँ पे। ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। उसके बाद है आपका दूसरा क्वेश्चन, रूसो कौन था? तो रूसो जो था वो एक दार्शनिक था, फर्स्ट वाला आपका राइट आंसर है। और रूसो जो था वो एक फ्रांस का नागरिक भी था, ठीक है। मतलब रूसो फ्रांस का एक प्रमुख दार्शनिक था, फर्स्ट वाला आपका राइट आंसर है। उसके बाद है आपका तीसरा क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? प्रथम विश्व युद्ध 28 जुलाई 1914 से आरंभ हुआ था और 11 नवंबर 1918 तक समाप्त हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट 28 जुलाई 1914। प्रथम विश्व युद्ध 28 जुलाई 1914 से स्टार्ट हुआ था। उसके बाद है आपका चौथा क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो पहला ऑप्शन है आपका 28 अक्टूबर 1944, सेकंड ऑप्शन है 24 अक्टूबर 1945, तीसरा ऑप्शन है 24 अक्टूबर 1946 और फोर्थ ऑप्शन है 24 अक्टूबर 1947। तो संयुक्त राष्ट्र संघ जिसे हम बोलते हैं यूएनओ, ठीक है, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, तो इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। और इसका जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर, वो है न्यूयॉर्क में। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में सभी देशों द्वारा मिलकर इसकी स्थापना की गई थी ताकि आन भविष्य में आने वाले युद्धों से विश्व को बचाया जा सके, ठीक है। ये इसका उद्देश्य था। 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना की गई। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में इसकी स्थापना की गई थी। पांचवा क्वेश्चन है आपका, भारत का सर्वोच्च न्यायालय स्थित है दिल्ली में, मुंबई में, चेन्नई में, कोलकाता में। तो भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट है, वो जो है दिल्ली में स्थित है, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर है।
उसके बाद है आपका छठा, भारत का संविधान कब लागू हुआ? भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था और संविधान बनने में दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन का समय लगा था, ठीक है। भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हुआ था और भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, ठीक है, लगभग ढाई साल बाद लागू हुआ था। और भारत का संविधान बनने में जो समय लगा था दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो भारत का संविधान है वो विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सातवां क्वेश्चन है आपका, लोकतंत्र में चुनाव कराना क्यों आवश्यक है? ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको मतलब समझना पड़ेगा कि लोकतंत्र का मतलब है क्या। लोकतंत्र का मतलब है पब्लिक द्वारा पब्लिक पर ही शासन, ठीक है, जनता द्वारा जनता पर शासन। तो इसमें जो है जनता वोट डालती है और जो वोटिंग द्वारा चुने गए कैंडिडेट होते हैं वो ऊपर जाकर सरकार बनाते हैं, ठीक है। आठवां क्वेश्चन है आपका, हिटलर कहाँ का तानाशाह था? तो हिटलर जो था वो जर्मनी का तानाशाह था। द्वितीय विश्व युद्ध के टाइम पर हिटलर ही जर्मनी को हैंडल कर रहा था, ठीक है, इतना ध्यान रखना है आपको। उसके बाद है आपका नवा, अमेरिका में फसल काटने की मशीनों के फ़ायदे और नुकसान क्या थे? लोकतंत्र क्या है? साल्वाडोर आयदे कौन था? ठीक है, तो इन्हें आप देख सकते हैं क्या क्या है। वनों से होने वाले लाभों का वर्णन, तो ये तो गाइज आप लिख ही सकते हैं। आगे देखते हैं सेकंड पेज पे, यहाँ से है आपका खंड ख और ये है आपका पहला क्वेश्चन, कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है? तो ये आपके ऑप्शन थोड़े अधूरे हैं इसमें, ठीक है, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, दो ऑप्शन है इसमें और दोनों गलत हैं। यहाँ पे तीसरा ऑप्शन और होता शायद। आगे देखिएगा दूसरा, पूर्वी घाट का पर्वत शिखर है, तो पूर्वी घाट का पर्वत शिखर है महेंद्रगिरी। रबड़ का संबंध किस प्रकार की वनस्पति से है? तो वो है उष्ण कटिबंधनीय वन से, ठीक है। चौथा है आपका, जनसंख्या भी एक संसाधन है, तो जनसंख्या जो है वो एक मानव संसाधन है। पांचवा देखिएगा, पालमपुर गांव में कितने परिवार रहते हैं? तो पालमपुर गांव में रहते हैं 450 परिवार, ठीक है। और पालमपुर गांव जो है वो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में पड़ता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। <clears throat> छठा क्वेश्चन है, विश्व में सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तो वो होती है मानसीराम मेघालय में। भारत के सर्वोच्च पर्वत शिखर का नाम लिखो, तो भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है के टू, जिसे बोलते हैं हम गॉडविन ऑस्टिन, छियासी ग्यारह मीटर ऊंचा है ये, ठीक है, और ये पड़ता है हमारा पीओके में।
उसके बाद है भूगर्भीय प्लेटें क्या हैं? तो धरती के अंदर की जो प्लेटें हैं उन्हें भूगर्भीय प्लेटें बोलते हैं। उन देशों के नाम लिखो जो भारत से क्षेत्रफल में बड़े हैं, ठीक है। तो वो हो जाएंगे रूस, सबसे बड़ा है रूस, सेकंड नंबर पे है कनाडा, तीसरे पे चीन, चौथे पे अमेरिका, पाँच पे ब्राज़ील, छठे पे ऑस्ट्रेलिया और सात पे भारत, ठीक है। क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग दुनिया के सभी देशों में भारत का स्थान सातवां है। सबसे पहले नंबर पे है रूस, दूसरे पे कनाडा, तीसरे पे चीन, चौथे पे अमेरिका, पाँच पे ब्राज़ील, छठे पे ऑस्ट्रेलिया, सातवें भारत। इसे याद करने के लिए आप ट्रिक भी याद कर सकते हैं एक, रुक चीन अब आ भारत। इस ट्रिक को जब आप याद करेंगे तो आपको सभी बड़े देशों का क्रम याद रह जाएगा कि कौन सबसे बड़ा है, उसके बाद कौन है, उसके बाद कौन है, ठीक है। रुक चीन अब आ भारत, रूस हो जाएगा रूस, कैसे हो जाएगा कनाडा, चीन से हो जाएगा चीन, ऐसे हो जाएगा अमेरिका, बा से हो जाएगा ब्राज़ील, आ से हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, भारत से भारत से हो जाएगा भारत। उसके बाद है मानसून को परिभाषित कीजिए, खादर और बांगर में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो निर्धनता, उन्नत किस्म के बीजों के बारे में। तो गाइज बस इतना ही था पेपर में आपके। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा।